है गाइज कैसे आप सब तो सवागता आपका एक बर फिर से जिम गुरूज दोस्तों हमारा आज को टॉपिक हमारे चैनल पे नए टॉपिक है जो कि एक सप्लीमेट रिवीव की बारे में क्यों करना स्टार्ट करों मेरे को पहले दिक्कते निंदा तो बहुत सारे यह तो होता है कि यार मैंने गलत ले लिए उससे पहले देखना चाहिए था तो मेरी तरह आप भी कोई भी सप्लिमेट लेने से पहले यूट्यूब पे जा गूगल पे उसके बारे में रिसर्च करते होगी अच्छी तरह से तो आज का मेरा टॉपिक उसी रिसर्च को आपकी है या नहीं बजट कितने बजट में आ सकता है किसको लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए कि कोई बिगनर है अब भी जम स्टार्ट कर रहा है उसको नहीं लेना चाहिए जा फिर एडबांस लेवल के अथलीट है जो बॉड़ी विल्डिंग करते हैं उनके लिए ठीक है लाइकन को क्लिक करो ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलती रहें और दोस्तों साथ में Instagram पर फालो करो डेली के और मैं इसका रिव्यू है जो 15 दिन यूज करने के बाद भाद ही पनाना चाहता है तो क्योंकि दोस्तों ग्यूज कि यूज कि यूज का फ्लेवर क्वालिटी कैसे है क्या एक्सपेश्पीरियंस मेरे को नहीं पता चला इसलिए 15 दिन इसको खाने के बाद लिए कि देखिए मैं इसका पंदरा दिन टेस्ट किया अच्छे दरा से इसको वर्क आट कर रहा हूं मैं जब से ले रहा हूं तो दोस्तों इसकी ओवराल प्रफॉर्मेंस है जो बहुत अच्छी है जो मसल पांप है बढ़िया है नॉट बैट और जो इसके कंटेंट है में आपको बता देता हूं जो इसका स्कूप साइज है तीस ग्राम जो अप्रोक्सिमेटल इसका स्कूप साइज है और सर्विंग जो पर कंटेंडर इसकी है थर्टी सर्विंग तीस सर्विंग है इसके एक डब्बे के अंदर आती है टोटल जो इसका डब्बे का बेट है मेबी नाइ ठीक है और दोस्ते इसके अंदर क्या क्या आता है जिसमें से 30 ग्राम में से 24 ग्राम में इसका प्रोटीन है 5.5 ग्राम है जो बीसी डवले और ग्लूटामाइन आपको बॉक्स की फोटो अच्छे से पूरी साइड से एक बार स्क्रीन पे डाल दूँगा आपको शो हो रही दोस्तों यह कंपनी के आदावा करते की आई सुलेट प्रस हाइड्रोलाइज आपको देख रहा होगा देखो आई सुलेट प्लस यो हाइड्रोलाइड वे है उसका ब्लैंड आहीं मिक्स्चर दोनों का मैं आपको बताओ दोस्तों की बेव रोटीन मेंली तीन प्रकार का हो माँ चाहते हैं उन लोगों के लिए ये बड़क्त ब्रॉडट है तो अगर हम की टेस्ट की बात करें तो टेस्ट का कुछ ज्यादा अच्छा नहीं है तो जो लोग सब्मेंट में देस्ट की डमांड कर्ते हैं हैं तेस्ट लवर है तो दोस्तो इसको बिल्कूल भी बाइब करें इसका ठेस्ट छो लिखा होता है जैसे कि है रिच 29 का जो एक्षुल फ्लेवरर यह बिल्कूल भी नहीं आता हैै तेस्ट बनिच अच्छा ही और दोस्तो और बात करें प्राइज घी तो इसका एमर पी है बॉक्स पर तीन हजार नौस नबेर पे ठीड डबल नान जी रो जो इसका इमर पी है बॉक्स पे शो हो रहा है और यह ऑनलाइन इसका प्राइज लगवग्ड तो हजार पांच्व maps 2525 ओं के आस-पास जो इसका है प्राइज है लेकिन ये लोकल स्टोर पे से मैंने लिए है मेरे को पढ़ाई ये 2000 रुपे में तो प्राइज भी आल्मोस्ट इसको के ना ही बहुत ज्यादा है और ना ही कम है अगर आप इससे भी चीपर चीपेस्ट प्रड़क्ट चाहते है तो इसी काई सी कंपनी को कॉंसेंट्रेट आता है लेकिन वो उसकी क्वाल्टी भी थोड़ा लोग होईगी वो फंदरांसों सोरांसों के आज पास आपको मिल जाएगा है हमारा नेक्स्ट पैंट दोस्तों मिक्सिबिल्टी दोस्तों आज तक मैंने जितने भी सब्लिमेट जूज के हैं इसकी मिक्सिब और दोस्तों कुछ बात ही जो इन्होंने बॉक्स पे लिखी हुई है जैसे की सुपीर क्वाल्टी प्रफॉर्मेंस प्रोटीन डैट्स ओके मिक्सिबिल्टी इंस्टेंटली ठीक है यह भी तेस्ट एसम यह जूट लिखा इन्होंने टेस्ट इसका विल्कुल भी अच्छा नहीं है स्मूथ एक्सर डैट्स ओल ओके और इन्हों लिखाय की फास्ट डैजेशन हां दोस्तों इसकी डैजेशन बहुत अच्छी है कई सप्लीमेंट में देखे है कि जैसे आर्ची का सप्लीमेंट है उसको पीने के बाद जो ब्लोटीं होती है लगता है कि डैजेशन में एड़न नहीं है ना ही कोई आतिशिल फ्लेव के लिए खोड़र में गिर जो इसके इनग्रीडिजियनिट इसわかबिता एकि जस्ट फ्लेवर के लिए थोड़ा सा है because इसमें टेस्ट इसका क्यों नहीं हासे कयो नहीं कर बहुत अब रहे और एदिचित मियाती और गोर रोगcker फीड किया जाता है वो ग्रास फेड होती है उनको घास खिलाया जाता है देखो यह बहुत यह अच्छी बात है कि उनकी न्यूट्रीशन जिन से हम मिल्क ले रहे हैं मिल्क से यह बाद में यह वे प्रोटीन बन रहा है स्टार्टिंग के पॉइंट में से ही इसकी जो प्रोटी और क्लियरी टी हमको दिखाए गई यह बात मेरे को अच्छी लगी दोस्तों इन्हों ने एक बात मेरे को इनकी अच्छी नहीं लगी कि विकॉञ़ इन्होंने स्कूप का जो साइज है वो मेंचन नहीं किया आगे कि स कूपivers है जो вінिप点 साइज इच को पे हैं को प्लेंड कूप इसको प्रूब करने के लिए हम जो स्कूप का जो साइज है उसकी कौछNow करते हैं तो चलिए जलते है कि इडहां कि इस देखी हम इसका जो बाट कर रहे हैं इसका साइज हम कर लेती है अँध जीरो होचका है, दोनों स्कूप हैं जो इसकी टेस्ट करेंगे, वोक्स की, इसको अच्छी तरह ऐसे फेल कर देता हूं, एक है जो इसको अच्छी तरह से पहले प्लेन करकी, 29 ग्राम, जो प्लेन स्कूप है, उसका हमारे पास बेटा है 29 ग्राम, अप्रोक्सिमेटली, जो उनने बताय हूँ बॉक्स पे 30 ग्राम बताय हूँ है, वो भी अप्रोक्सिमेटली, तो इसका जो स्कूप साइज है, आपने इसका जो प्लेन स्कूप साइज है, वो यूज़ कर तो इसका जो देखे जो 34 ग्राम अप्रॉक्सिमेटली चार ग्राम गया जो डिफ्रेंस यहां पर आ गया है तो आपने इसका जो स्कूप है वो प्लेन स्कूप यूज करना ना कि हीपिंग जो स्कूप साइज है इसका उपर तक इसको भरके अच्छी तरह से ऐसे प्लेन करके जो यूज करना है तो दोस्तों कि एंडव तो पॉइंट में बोलूँगा कि यह जो प्रोटीन है आल ओवर गुड है मेरे लिए मैंने इसका मेरा एक्स्पिरिंस इसके साथ बहुत ही अच्छा रहे अगर आप एक अच्छे बजट में कोई प्रोटीन देख रहे हैं अगर आप इसके वारे में खाश्तवर पर यह लेना चाहते हैं तो आप बड़े राम से निस्चिंतों के ले सकते हैं। और दोस्तों में एक बात क्लीर करना चाहते हूं कि आर जो लोग अभी फास्टाम ये प्रोटीन ले रहे है न? वो सोच रहा है कि वो सोच रहे है कि बोटीन यह जो supplement है 100% natural है यह दूद से बनता है दूद से पनीर निकालते हैं पनीर के बाद जो पानी है जो बच जाता है उसको purify करके filtration method apply करके ही हमारा यह whey protein बनाया जाता है make sure बस इसका difference क्या है आपको certified जो dealer है certified इसके seller है वो होना चाहिए आपके हाथ में fake जो प्रड़क्ट है नहीं होना चाहिए that's point is more important than all points because अगर आपके हाथ में गल्त प्रड़क्ट है इसी branding brand का आप एक डब्बा गल्त खा रहे हो तो आपको उसके बहुत ज्यादा नुकसान हो सकते हैं तो इसलिए इस बात का खाश ख्यार रहे है इसलिए बार बार मैं अपनी वीडियो में बोलता हूं कि पोस्ट बर्कॉट में इसको एड़ करें बिकॉस्ट बर्कॉट करने के बाद हमारी बॉड़ी को instantly जो प्रोटीन चाहिए होता है वे प्रोटीन से फास्ट और कोई प्रोटीन नहीं है जो इससे जल्दी डाजेशन पर बाकि दोस्तों ओपराल जो आपकी परफॉर्मेंस है आपकी जो रेजल्ट्स हैं उनको सिर्फ ये प्रोटीन ही इंप्रूब नहीं करेगा अगर आप बोलो यार मैं तो एक प्रोटीन खा रहा हूं मेरे मसल नहीं बने ऐसा दोस्तों बिल्कुल नहीं है आपका जो तरह से नहीं ले तो इस supplement का आपको कोई फाइदा नहीं है पहले अपनी diet plan को अच्छा करो उसके बाद में add-on करना है आपकी जो protein के requirement है पूरी करने के लिए आपको supplement को add करना तो ठीक है दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर यार वीडियो अच्छी लगी हो तो comment और like अधर अडर्